हाई अब्रिवान वेलकम तो बिंग अबस्टीचर यूट्यूब चैनल आज ही इस वीडियो में हम करेंगे टॉपिक सिम्टम्स ऑफ स्ट्रेस स्ट्रेस के क्या-क्या सिम्टम्स होते हैं जिन से हमें पता चलेगा कि सामने वाला ये परसन स्ट्रेस में है या हम अपने आप कोई पैचान सके कि हम स्ट्रेस में हैं हमें स्ट्रेस हो रहा है तो ऐसे कौन से सिम्टम्स है जिन से पता चलेगा इससे पहले भी हमने जो वीडियो करी है उनमें कौज़िज और मीनिंग किया है दोस्तों अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में मीनिंग ऑफ स्ट्रेस और कौज़िज ऑफ स्ट्रेस की वीडियो के लिंक है आप Anxiety होना किसी भी चीज से related, बहुत common है, और specifically जब person stress में होता है, मेरे को याद है, मेरे को anxiety हमेशा interview से पहले होती थी, मैं किसी भी job के interview के लिए जाती थी, तो मैं अपने पैर हिलाने लगती थी, अपने नाखुनों को bite करने लगती थी, अपने बाल पकड़ के खीचने लगती थी, तो ये सब anxiety के वज़ा से होता था, क्यों? क्योंकि मुझे stress होता था, अंदर जाने का, 5-6 लोग बैठे होंगे, वो मुझसे questions पूछेंगे, तो interview stress आजाता था, उस वज़ा से, जो है, मेरे anxiety वाले actions होते थे, पैर को हिलाना, वाइबरेट कर रही हूं मैं पैर को, ये anxiety है, राइट, next is hypertension, hypertension होता है, जब आपका blood pressure जो है, 140 by 90 हो, राइट, मतलब high blood pressure हो आपका, आपको इत्य धिक, बहुत जादा tension हो रही है, राइट, ये cause, ये जो है, एक symptom है, ठीक है, insomnia अगर आप जैसी regular sleep लेते हो, वैसी regular sleep नहीं ले रहे हो, जैसे एक person जो normally 8 से 9 घंटे सोता है, बट उस particular day, like अपने birthday से एक दिन पहले भई, या शादी होने वाली है, उससे एक दो हफते पहले, वो person नहीं सो रहा है, या उसकी job चली गई है, वो regular sleep नहीं ले रहा है, जो 8-9 घंटे की वो लेता था, तो ये क्या है, ये insomnia है, और ये stress की वज़ा से होता है, ये stress का another symptom है, heart diseases, अगर किसी को हो रहे हैं, वो stress का कारण हो सकता है, severe stress situation है, migraines हो जाते हैं, migraines में specific type का एक सर में आपको आगे की side उपर बिलकुल center पे दर्द होता है, तो ये हो सकता है another symptom, then rapid heart beat, आपकी धडकन जो है दिल की वो बहुत तेजी से बीट करने लगती है, मतलब speed जो है, उसकी frequency जो है वो बढ़ जाती है, अगर वो धक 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 ऐसे कर रही है, तो वहाँ पे वो beats बढ़ जाएंगी, धक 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 धक, मतलब और fastly होने लग जाएगा, right, next is dizziness, dizziness is when you feel like आपको चक्कर आ रहा है, vomiting sensation हो रहा है, that is dizziness, वो भी stress की वज़ा से हो सकता ह है, बहुत लोगों को होता भी है, like अगर आपको office में first time कोई presentation देनी है और उसका stress है, या आप काम बहुत सालों से कर रहे हो पर कोई special presentation देनी है, तो उस वज़ा से stress है, और dizziness हो जाती है, कुछ लोगों को, तो आप like बहुत सारे लोग हैं, आए, मेरा brother है, उसको जब भी stress होता है, तो उसको dizziness feel होता है, उसको vomiting sensation या कभी-कभी तो vomit कर भी देता है, चकर आने लगते हैं उसको, तो उसकी साथ ये वाला symptom है stress का, कुछ लोगों में shortness of breath हो जाती है, यानि कि वो सास उनको धंसेनी आता है, तो उस वजह से stress होता है, I remember, one of my in relatives, उनकी बेटी की शाद तो उसकी mother को उस दिन shortness of breath हो गई थी, मतलब एक दो दिन पहले भी, जैसे जैसे time और वो particular day pass आया, क्योंकि उनकी बेटी उनसे दूर जा रही थी और उस वजह से वो stress में थी, shortness of breath जैसे ही होती थी, तो सब समझ जाते थी कि ये पक्का कुछ ना कुछ सोच रही है, इस फिर से वैसी ही feeling आने लग गई है, next is headaches, यानि कि सरका दर्थ आ जाता है, ये बहुत common है, tension आ जाती है कुछ लोगों को, right, तो उस वजह से आप पहचान सकते हो कि yes, ये बंदा जो है, वो stress में है, ये तो बहुत normal है, हम किसी को तनाव में देखते हैं, tension में देखते हैं, तो बड़े भाई भेनों में या अपने और family members जो भी आपके साथ रहते हैं, उनमें आप easily ये पता लगा सकते हो, next is depression, अगर कोई person depression में है, like किसी के पास employment नहीं है, कोई person stress में उसकी वजह से definitely होगा, तो आप उसको depression में जाते होए देखो कि जिससे आप पता लगा सकते हो, yes, ये person जो है, वो stress में, depression कैसे, वो socialize होना कम कर देगा, बाते करना कम कर देगा, चिड़ चिड़ा रहने लग जाएगा, and so on, poor memory, किसी person, अगर ये मम्मियां होती है न, जो घर पे रहती हैं, ladies, उनके साथ बहुत problem हो जाती है, उनकी memory weak हो जाती है, poor हो जाती है, stress की वज़ा से ये मेरी मम्मी के साथ भी problem होती है, specifically, जब उनने stress होता है, उनकी memory भूल जाती है, वो चीजे रखके भूल जाएगे, मैंने कहां रखी दी, ऐसा chargers के साथ, घर की चाबियों के साथ, और भी छोटे मुटे items के साथ, वो बहुत करती रहती है, और उससे मैं हमेशे अपनी मम् पूर हो गई है, right, next is weight gain, बहुत लोगों में weight gain हो जाता है, stress की वज़ा से, ये भी मेरी मदर में हुआ था, कभी मतलब अभी तो नहीं है, बट आज से 10-12 साल पहले मैं देखू, जब भी उनने stress आता था, तो उनका वजन automatically बढ़ने लग जाता था, right, next is issues with concentration, ये teenagers में बहुत पाया जाता है, बच्चों में भी पाया जाता है, right, की जब उनने stress होता है, तो उनके साथ concentration issues आ जाते हैं, कई concentrate नहीं कर पाते, सिर्फ उनी के साथ नहीं है, even मैं अपनी बात करूँ, अगर मुझे stress होता है, तो मैं concentrate नहीं कर पाती हूं, let's suppose, अगर मुझे किसी शादी में जाना है, ठीक है, या कल मुझे कहीं और जाना है, XYZ शॉपिंग पे जाना है, तो मेरा डेली का जो रूटीन है, वो बिगड जाएगा, उस वज़े से भई उस जगा जाना है, जाना है, तो मुझे stress आ जाता है, अब मुझे मेरे जो काम करने हैं, अगर दो दिन तो मेरे को आज के, कल के अपने जो एक डेली लाइफ रूटीन करना है, तो मैं उस पे concentrate, उसकी activities पे नहीं कर पाती हूँ, राइट, सो यह यहाँ पे symptoms हैं, stress के, इसके अलावा भी काफी सारे हैं, अगर कोई आपको click होता है, तो you can definitely write in your answer, मैं उमीद करती हूँ, आपको topic सम जाया होगा, कोई भी query हो तो comment section में लिखकर जरूर बताईएगा दोस्तों, धन्यवाद, जय हैंद